सब गाइस, लगातार स्टूडेंट्स की क्वेरीज आ रही थी जो आपकी लेटेस्ट वैकेंसी आई है RO की हिंदी की, उसके बारे में आ, कुछ कंफ्यूजन स्टूडेंट्स के मन में है क्वालिफिकेशन को लेकर, तो मैं वीडियो इसी टॉपिक पे बनाया हूँ। यदि इसके अलावा आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में अपने सवालों को लिख सकते हैं। जो भी नेक्स्ट वीडियो बनाया जाएगा आपके सवालों का समाधान किया जाएगा। और यदि आप चाहते हो कि आपको ऐसी रेगुलर अपडेट्स मिले, रेगुलर वीडियोस मिले गवर्नमेंट जॉब्स को लेकर, तो आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस भी कर सकते हैं ताकि आपसे वीडियो स्किप ना हो। क्योंकि क्या होता है कि मैं वीडियो उसी टॉपिक पे बनाया होता हूँ और दो घंटे बाद उसी टॉपिक पे फिर से सवाल आ जाता है, ठीक है। तो आप लोग एक बार बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे तो वीडियो स्किप नहीं होगा। और अपने दोस्तों के साथ ये चैनल शेयर कर सकते हैं, Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं स्टडी मटेरियल्स के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट सभी स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइड किए गए हैं, टाइपिंग सॉफ्टवेयर भी प्रोवाइड किया गया है और Telegram Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, इसी वैकेंसी की मैं बात कर रहा था। सबसे पहले शॉर्ट में कुछ बताना चाहता हूँ। आठ सौ रुपये फीस लगेगी, बाईस अक्टूबर से फॉर्म फिल होना है, डेट है ग्यारह नवंबर लास्ट डेट है, बारह की बारह नवंबर फीस की लास्ट डेट है और तेरह चौदह एडिट की लास्ट डेट है। यदि आप एस सी एस टी हैं uttar pradesh के तो छः सौ रुपये फीस लगेगी, ठीक है। ये सिंपल सा है। सत्ताईस वैकेंसी है RO हिंदी की, ठीक है। हर चीज़ सेम है, हर चीज़ सेम है, बस एक चीज़ थोड़ा सा इसमें अलग वो मैं आपको बता रहा हूँ। गस्टेड ऑफिसर रहेंगे आप, ठीक है। अड़तालीस सौ ग्रेड पे की आपकी जॉब रहेगी लेवल सेवन की, ठीक है। Educational Qualification को लेकर जो डाउट है ये बता दे रहा हूँ आपको। देखिए साफ साफ लिखा हुआ है bachelor degree from a recognised university established by law in India और qualification recognise as equivalent thereto, ठीक है, इक्विवेलेंट होना चाहिए thereto, preferably with English and Hindi both at intermediate and graduation graduate level, ठीक है। प्रेफरेबली, प्रेफरेबली का मतलब समझ गए आप लोग कि देखिए इसमें कोई भी कंपल्शन की बात नहीं कहा गया है, कोई भी इसमें कंपलसरी नहीं बोला गया है कि आपका हिंदी और इंग्लिश होना चाहिए। डिजायरेबल की बात बोली गई है, लेकिन प्राथमिकता उनको दी जाएगी। जैसे मान लीजिए मार्क्स आपका टाई हो गया, ठीक है, आपका टाई हो गया मार्क्स, उस केस में जब आपका मार्क्स टाई हो जाएगा तो प्राथमिकता उनको दी जाएगी जिनका ग्रेजुएशन में हिंदी और इंग्लिश विषय है। अप्लाई कोई भी कर सकता है, बीएससी वाला भी अप्लाई कर सकता है, बीटेक वाला भी अप्लाई कर सकता है, कोई भी अप्लाई कर सकता है। लेकिन जब टाई हो जाएगा, जब मार्क्स बराबर हो जाएंगे, तो प्राथमिकता उस समय उसको दी जाएगी जिसके इंटर और ग्रेजुएशन में इंग्लिश और हिंदी विषय था। ऐसे बहुत लोगों को मैं जानता हूं जिन्होंने लॉ किया हुआ है, बीए करने के बाद जिन्होंने लॉ किया है उनके बीए में हिंदी इंग्लिश विषय था और इंटर में भी इंग्लिश हिंदी विषय था, ठीक है। तो बिल्कुल वो लोग बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, अप्लाई कोई भी कर सकता है, लेकिन प्रेफरेंस उन्हीं को दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये आपकी स्पेशल डिग्री है, स्पेशलाइज्ड क्वालिफिकेशन है एक तरीके से ये, तो वही लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग चाहें तो रिस्क ले सकते हैं। बाकी कंप्यूटर क्वालिफिकेशन के बारे में आपको ज़्यादा बताना ही नहीं है, सेम सेम वैसा ही है जैसा पिछली वैकेंसी में था। एक बात मैं इसमें और बताना चाहता हूँ जो कि बहुत ज़रूरी है आपके लिए। देखिए ये वैकेंसी तो हालांकि जो भी इसका exam_pattern है पिछले एग्जाम की तरह है, लेकिन इसमें एक स्टेज और एक्स्ट्रा है जो आपको देना पड़ेगा, ठीक है, और यही सरदर्द है आप लोगों के लिए, ठीक है। सबसे पहले देखिए stage one, stage one as it is वैसा ही होगा जैसे जो पिछली वैकेंसी आपकी RO ARO की थी वैसा ही है, ठीक है।
दो सौ क्वेश्चन एमसीक्यू के होंगे और एमसीक्यू होगा, इसके बाद पंद्रह मिनट पंद्रह मिनट का गैप होगा, उसके बाद आपकी टाइपिंग होगी, पाँच सौ वर्ड आपको टाइप करना होगा, इंग्लिश टाइपिंग आपकी आएगी और बीस मिनट आपको टाइपिंग का टाइम दिया जाएगा। सेम डे आपकी टाइपिंग होगी पंद्रह मिनट के गैप के बाद। ये देखिए साफ साफ दिया है स्टेज वन। स्टेज वन में आपका पार्ट ए और पार्ट बी होगा। पार्ट ए आपका एमसीक्यू है, पार्ट बी आपका टाइपिंग है। पंद्रह मिनट के गैप के बाद आपकी टाइपिंग होगी, ये आपका स्टेज वन होगा। जो आपकी पिछली वैकेंसी आई थी आर ओ आर ओ की, उसमें सिर्फ इतना था, ठीक है, इतना एग्जाम होता, उसके बाद रिजल्ट दे दिया होता। लेकिन इसमें क्या होगा, आप पार्ट ए पार्ट बी दोनों देंगे। स्टेज स्टेज वन मतलब आप एग्जाम दे के आएंगे, इसके बाद रिजल्ट आएगा, पाँच गुना कैंडिडेट्स को पास करेंगे, उनको स्टेज टू एग्जाम देना पड़ेगा। स्टेज टू एग्जाम में आपका ट्रांसलेशन आएगा, देखिए पाँच गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। बस यहीं पे आपको दिक्कत पड़ेगी। यहाँ पे दिक्कत क्या पड़ेगी, जो आपका ट्रांसलेशन 200 नंबर का आ रहा है, इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन, चूंकि आपकी हिंदी की वैकेंसी है आर ओ हिंदी की, तो इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन 100 नंबर का और हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन 100 नंबर का। हालांकि इसमें एक बात और अच्छी है कि क्वालिफाइंग मार्क्स आपका सिर्फ तैंतीस परसेंट है, मतलब छाछठ नंबर, यदि आप 200 में से छाछठ नंबर ला देते हैं तो आप पास हैं। लेकिन आप आपसे मैं यही कहूँगा कि टारगेट मत करिए कि आपका अड़सठ नंबर आए, आपका सत्तर नंबर आए तो आप फाइनल रिजल्ट में आप पास हो जाएंगे, ठीक है। पास वही कैंडिडेट होगा जो 140 नंबर, जो सत्तर परसेंट ट्रांसलेशन में लाएगा, ठीक है। ट्रांसलेशन में भाई जो सत्तर पचहत्तर परसेंट लाएगा, एक सौ चालीस एक सौ पचास नंबर जो लाएगा, वही फाइनल मेरिट में आ, उसका नाम आएगा, ठीक है। पास होने से कुछ नहीं होता, पास जो हो जाएगा उसका बस ये है कि हाँ उसका कंसीडर किया जाएगा फाइनल मेरिट के लिए नाम, ठीक है। एक बात और बता रहा हूँ, ये ट्रांसलेशन बिल्कुल भी आसान नहीं होने वाला है। ये कोई न्यूज़पेपर और कोई ये आपका समझ लीजिए स्टोरी का ट्रांसलेशन नहीं है। देखिए इसमें साफ साफ दिया हुआ है जजमेंट प्लीडिंग, जजमेंट हो गया, प्लीडिंग्स हो गया, इसका ट्रांसलेशन होने वाला है। और आपका जो एक्ट्स होता है, सेक्शन होता है इसका, और जो रूल्स आते हैं उसका ट्रांसलेशन होने वाला है, ठीक है। और तीसरा क्या हो गया, एक्सप्रेशन, कॉमन एक्सप्रेशंस और जो आपका क्लिचेस जो ये सब होते हैं इसका ट्रांसलेशन होने वाला है। तो इसको आप परखिए कैसे, परखने का मैं तरीका आपको बता दे रहा हूँ। आपके आप, आप सभी के पास कृषि कानून होगा, जो कृषि कानून आया है, ठीक है। तो जो कृषि कानून आया है उसका आप लोग जो हिंदी वाले छात्र हैं, हिंदी का पीडीएफ निकाल लीजिए गवर्नमेंट की साइट से। जब हिंदी का पीडीएफ निकालेंगे तो आप लोग उसको बिना देखे, मतलब बिना चीटिंग किए, उसको आप लोग इंग्लिश में ट्रांसलेट करने की कोशिश करिए। जब आप इंग्लिश में ट्रांसलेशन उसको कर ले जाएंगे तो बाद में इंग्लिश का पीडीएफ डाउनलोड करिए और बाद में उसको चेक करिए, फिर मिलाइए आप कितनी गलती कर रहे हैं, ठीक है। और फिर अपने मार्क्स आप देने की कोशिश करिए कि कितने नंबर आपके आ रहे हैं। मतलब वही होना चाहिए। एक बात आपको और बता रहा हूँ, यदि आप ये नहीं कर सकते तो जिसके पास लक्ष्मीकांत लक्ष्मीकांत की पॉलिटी की बुक है हिंदी में, तो आप लोग क्या करिए, फंडामेंटल ड्यूटीज़, फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो आपकी हैं, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ को जो हिंदी में है आप उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करने की कोशिश करिए। जब आप इंग्लिश में लिख लेंगे तो उसके बाद लक्ष्मीकांत इंग्लिश से आप उसको चेक करने की कोशिश करिए और फिर देखिए एक सेंटेंस में कितने आपके वर्ड्स गलत हो रहे हैं और टोटल कितना आपका गलत हो रहा है, ठीक है।
अगर मान लीजिए आपने सौ वर्ड ट्रांसलेट किया है और सौ वर्ड में आपकी तीस गलतियां हैं तो ठीक है, चल जाएगा, ठीक है, चल जाएगा, ठीक है, चलिए आपको सत्तर नंबर मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपका सेंटेंस ही गलत हो रहा है और टेंस बिल्कुल गलत हो रहा है तब फिर समझ लीजिए बहुत दिक्कत है, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ इतना आसान होने वाला नहीं है। और जिन्होंने लॉ की पढ़ाई की होगी वो लोग तो जानते होंगे कि कुछ कुछ देखिए लॉ के शब्द कुछ कुछ ऐसे होते हैं जो बहुत स्पेशल होते हैं, मतलब जब तक आप उस शब्द के बारे में पढ़े ना होंगे तब तक आप ट्रांसलेट नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे इसमें कॉमन एक्सप्रेशंस की बात किया गया है ना, जैसे हो गया आपका रिट ऑफ सर्शियोरी, सर्शियोरी के बारे में आप तब तक नहीं लिख सकते जब तक आप, आप सर्शियोरी के बारे में पढ़े ना होंगे, ठीक है। तो वही मैं कह रहा हूँ कि ये इतना आसान आपके लिए ट्रांसलेशन नहीं है। यदि आपको लगता है कि आप ट्रांसलेशन कर सकते हैं, आपके मार्क्स अच्छे आ सकते हैं, देखिए मार्क्स अच्छे आने का मतलब ये कि साठ सत्तर परसेंट नंबर आपके आने चाहिए यदि आप फाइनल में पास होना चाहते हैं, फाइनल रिजल्ट में आपका नाम हो यदि आप चाहते हैं, क्योंकि आठ सौ रुपये आपको फीस देना है, आपने ऑलरेडी सोलह सौ रुपये दिया हुआ है इससे पहले RO ARO के लिए, आठ सौ रुपये आप चाहते हैं कि फिर से आपकी फ़ीस लगे, और तो आप लोग रिस्क तो लीजिए, लेकिन रिस्क का कोई मतलब नहीं है जब आपकी कमांड ना हो। तो अगर आपका कमांड हो, अगर आपको लगता हो कि आप साठ सत्तर परसेंट नंबर ला सकते हैं ट्रांसलेशन में, तो बिल्कुल आप ये फॉर्म अप्लाई कीजिए, क्योंकि देखिए पासिंग मार्क्स तो बहुत कम है, तैंतीस परसेंट छाछठ नंबर आपको चाहिए, मैक्सिमम लोग तो छाछठ परसेंट ला सकते हैं, लेकिन छाछठ परसेंट से आपका काम, ये छाछठ नंबर से आपका काम नहीं चलने वाला है। आपका काम तभी चलेगा जब आप, जब आप 140 नंबर के आसपास लाएंगे ट्रांसलेशन में, तभी आप फाइनल रिजल्ट में पास होंगे, क्योंकि आपको पता है सत्ताईस वैकेंसी ही है, ठीक है। एक और सवाल था स्टूडेंट्स का कि हाईकोर्ट वाले फीस बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, इस वैकेंसी को साथ में क्यों नहीं निकाला। देखिए साथ में निकालने का मतलब मैं बता दे रहा हूँ, क्योंकि ये वैकेंसी थोड़ा सा अलग है। आपको देखिए स्टेज टू एक्स्ट्रा इसमें ऐड है, ठीक है। और जो वाली आपकी जो वैकेंसी आई थी उसमें सिर्फ आपका स्टेज वन है, टाइपिंग बस सेम डे है, उसके अलावा आपका फाइनल रिजल्ट आएगा, ठीक है। लेकिन इसमें आपका स्टेज टू भी होना है, फाइनल रिजल्ट आपका बाद में आएगा, इसीलिए इसके साथ नहीं रखा गया है, क्योंकि ये वैकेंसी थोड़ा सा अलग है, इसलिए इस वैकेंसी को अलग निकाला है, ठीक है। तो मैंने आपको हर चीज़ समझा दिया है कि कोई भी डिग्री वाला अप्लाई कर सकता है, लेकिन प्रेफरेंस उसको दिया जाएगा जिसका ग्रेजुएशन में हिंदी और इंग्लिश था, दोनों था, तभी प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है। और जब टाई हो जाएगा तभी प्रेफरेंस आपको मिलेगा। और स्टेज वन जो आपका है वो सेम सेम टू सेम वैसा ही है जैसे पिछली वैकेंसी में था RO ARO की, बस इसमें स्टेज टू आपको देना पड़ेगा जो कि दो सौ नंबर का है, ठीक है। और पाँच गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे स्टेज टू के लिए, दो सौ नंबर का स्टेज टू आपका होगा, सौ नंबर का जिसमें से आपका हिंदी टू इंग्लिश होगा ट्रांसलेशन, और सौ नंबर का आपका इंग्लिश टू हिंदी होगा ट्रांसलेशन। और जिसमें से जो खतरनाक वाला है जिसमें प्लीडिंग्स और जजमेंट जो आपको ट्रांसलेट करना होगा वो साठ नंबर का है, बाकी बीस नंबर का आपका सेक्शन और जो रूल्स और एक्ट्स हैं, और बीस नंबर का आपका जो लीगल टर्म्स और मैक्सिम्स है, जैसे मैंने आपको बता दिया सर्शियोरी का मतलब क्या होता है, मैंडमस का मतलब क्या होता है, ठीक है, ये सब प्लेंटिफ पिटिशनर का मतलब क्या होता है, तो हो सकता है ऐसा कुछ आ जाए। तो भाई जिन्होंने लॉ किया होगा, भाई जिन्होंने बीए के बाद एलएलबी कर लिया होगा, उनके लिए तो भाई बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि जो जो लॉ किए होंगे उनको पता होता है, ठीक है, आपकी पढ़ाई वही है। लेकिन जो बिल्कुल भी अदर स्ट्रीम्स के स्टूडेंट्स हैं, जैसे जिन्होंने बीएससी किया है, जिन्होंने बीटेक किया है, तो आपके सिलेबस से बिल्कुल हट के है ये, ठीक है, तो आपको मेहनत ज़्यादा पड़ेगी इसमें। और फिर भी यदि आपको लगता है कि आप मेहनत कर सकते हैं तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई करिए, ठीक है। अप्लाई करने को किसी ने मना नहीं किया है, लेकिन आपको पता है कंपटीशन इतना ज़्यादा है, सत्ताईस वैकेंसी है, तो रिस्क आप कितना लेंगे। यदि वैकेंसी ज़्यादा होती तो मैं आपसे कहता बेझिझक आप इस फॉर्म को अप्लाई करिए, लेकिन सत्ताईस वैकेंसी, और अगर इसको अदर स्टेट वाले अप्लाई करते तो सिर्फ तेरह वैकेंसी, ठीक है, तेरह चौदह वैकेंसी। तो यदि आपको लगता है कि आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है और आप तैयारी कर सकते हैं, ट्रांसलेशन में आपके मार्क्स अच्छे आ सकते हैं, तो बिल्कुल आप अप्लाई करिए। और ट्रांसलेशन की तैयारी कैसे करेंगे ये मैंने आपको बता दिया है कि जैसे बजट जैसे बजट स्पीच आपने डाउनलोड कर ली हिंदी में, हिंदी का कोई भी आप सेक्शन पकड़िए, उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करिए, और बाद में वही बजट सेक्शन आप पीडीएफ डाउनलोड करिए गवर्नमेंट की साइट से इंग्लिश में, और बाद में उसको आप चेक करिए, फिर देखिए कितनी गलतियाँ आपकी आ रही हैं, ठीक है। ऐसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, कुछ जजमेंट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ सेक्शंस को डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ लॉज, कुछ एक्ट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, उसको हिंदी में भी आप ट्रांसलेट करिए और बाद में उसी पोर्शन का आप इंग्लिश में डाउनलोड करिए, फिर उसको चेक करिए कि आपने कितनी गलतियां की हैं, ठीक है। प्रैक्टिस करने का सबसे आसान आसान तरीका मैंने बता दिया है। यदि आप ये नहीं कर सकते हैं तो सबसे अच्छा तरीका मैंने आपको बता दिया है, लक्ष्मीकांत की किताब यदि आपके पास हिंदी की है तो हिंदी वाला इंग्लिश में करिए, इंग्लिश की है तो इंग्लिश वाला हिंदी में करिए, ठीक है। बाद में आप उसको चेक करते रहिएगा, क्योंकि लक्ष्मीकांत आपकी पॉलिटी की किताब है, तो पॉलिटी की जो भाषा है एक तरीके से आपकी मिलेगी, इससे मैच करेगी, ठीक है। बाकी किसान जो ये कृषि कानून है, आ, बिल्कुल आप इसको समझ लीजिए, इसको तो आप एक बार ज़रूर प्रैक्टिस करिए, ठीक है। तो ये कुछ तरीके मैंने बता दिए हैं, ठीक है, आप कैसे प्रैक्टिस करेंगे, और यदि आपका मन है अप्लाई करने का तो बिल्कुल अप्लाई करिए। हालांकि वैकेंसी कम है, और जो आपका टोटल मार्क्स होगा, जो जिससे आपकी कट ऑफ बनेगी वो साढ़े चार सौ मार्क्स का होगा, दो सौ मार्क्स आपका स्टेज टू का और ढाई सौ नंबर आपका स्टेज वन का, ठीक है। और तैंतीस परसेंट स्टेज टू में पाना अनिवार्य है, जो तैंतीस परसेंट पाएगा वही फाइनल कट ऑफ के लिए, फाइनल मेरिट के लिए कंसीडर होगा। और जो टाइपिंग में पच्चीस नंबर कम से कम पाएगा वो स्टेज वन का कट ऑफ के लिए कंसीडर किया जाएगा, जो ये पाँच गुना मेरिट बनेगी आपकी स्टेज टू के लिए, ठीक है। बाकी हर चीज़ सेम है, आपको हर चीज़ बता दिया गया है। तो मुझे उम्मीद है कि मैंने आपके सभी डाउट्स क्लियर कर दिए हैं। यदि इसके अलावा कोई और प्रश्न आपके मन के अंदर है, आपके मन में है, तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, कमेंट सेक्शन ऑन है। जो भी नेक्स्ट वीडियो बनाया जाएगा आपके सवालों का मैं समाधान करूंगा। और आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे, जितना सब्सक्राइब करेंगे आप उतना ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा मुझे, और जल्दी से जल्दी मैं वीडियो आपको बनाऊंगा। बेल आइकन को प्रेस कर देंगे तो वीडियो स्किप नहीं होगा। और आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, गरीब छात्रों के साथ शेयर कर सकते हैं। जो भी इनिशिएटिव चल रही है ये सब फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी मैं पेड कोर्स नहीं चलाता हूँ। सभी स्टडी मटेरियल मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट दूंगा, सभी सॉफ्टवेयर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। टेलीग्राम चैनल के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग। इस वीडियो में इतना ही, जय हिंद।